हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में एक हिंदी के एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। वो टॉपिक है संक्षेपण या फिर सार लेखन। ठीक है, संक्षेपण या फिर सार लेखन, इस चीज़ को हम लोग आज के वीडियो में समझने वाले हैं। तो जान लेते हैं कि संक्षेपण होता क्या। संक्षेपण का अर्थ होता है छोटा करना। कोई भी लंबा, देखिए इस तरह के आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारे इस तरह के बहुत बहुत बड़े बड़े होते हैं, बहुत बड़े बड़े होते हैं। तो उससे हम क्या करेंगे, कर देंगे, छोटा कर देंगे, कम शब्दों में बोलेंगे। ठीक है, लंबे पैराग्राफ को कम जानकारी देना वो कहलाता है संक्षेपण। ठीक है, तो संक्षेपण आज के समय में बहुत सारे कामों में इस्तेमाल होता है, क्योंकि इतना लंबा लंबा इतना लोगों के पास इतना समय नहीं होता है कि लंबी लंबी कहानियाँ पढ़े, इसलिए उसे शॉर्ट में कम शब्दों में अगर बोला जाता है तो वह संक्षेपण इस्तेमाल हो गया ठीक तरीके से। ठीक है, संक्षेपण अथवा सार लेखन का आशय है कि किसी अनुच्छेद, परिच्छेद या विस्तृत टिप्पणी अथवा प्रतिवेदन को संक्षिप्त कर देना। ये देखिए, संक्षिप्त कर देना का मतलब क्या होता है, लंबे लंबे चीज़ों को छोटा कर देना। इसमें लंबे और विस्तृत लेखों को छोटे और कम शब्दों में काम हो गया। यहाँ पे कम शब्दों में है, यहाँ पे कम शब्दों में लिखा जाता है। लंबे लंबे जो वाक्य होते हैं, लंबे पैराग्राफ होते हैं, उसको कम शब्दों में छोटा करके लिखना ही संक्षेपण कहलाता है। तो संक्षेपण जब भी हम कोई, कोई लंबे पैराग्राफ को संक्षेप करते हैं तो कुछ प्रक्रियाओं का खास ख्याल रखना पड़ता है। लंबे सेंटेंस के लिए शॉर्ट करने के लिए सबसे पहले उसका समझ जरूरी होता है, तब हम उसको शॉर्ट कर पाएंगे। तो पहला बात वही है संक्षेप करने के लिए कि संक्षेपित करते समय सबसे पहले हमें मूल अनुच्छेद या विषय वस्तु को एकाधिक बार ध्यानपूर्वक पढ़ना चाहिए और तथ्य समझकर सार लेखन की शुरुआत करना चाहिए। ठीक है, जब आप कभी सार लिखें, शॉर्ट करके लिखें, तो पहले लंबा वाला, लंबा जो पैराग्राफ होगा उसको आपको बड़ा अच्छे से समझना होगा, एक से दो बार पढ़ना होगा, समझ कर ही हमें शॉर्ट में यानी संक्षेप में लिखने की शुरुआत करना चाहिए। दूसरा बात है जो हमें याद रखना चाहिए कि जब मूल अनुच्छेद को पढ़ने के बाद महत्वपूर्ण तथ्यों, बातों और विचारों को रेखांकित कर लेना चाहिए। लंबा पैराग्राफ आप पढ़ रहे हैं तो उसके जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट बात है उसको नोट कर लीजिए कहीं पर, और उसके बाद हम क्या करेंगे, आप इसके बाद हम क्या करेंगे, संक्षेप करेंगे, ताकि हमें कोई भी मुख्य बिंदु जो है मेन मेन बात हो वो छूटना नहीं चाहिए। तीसरा बात जो हमें ध्यान रखना चाहिए वो है, इसके बाद मूल में व्यक्त किए गए विचारों, भावों और तथ्यों को क्रमबद्ध कर लेना चाहिए। ध्यान रखिए, जब आप मेन मेन पॉइंट को उठा लिए हैं तो आप सीरियल वाइज सीरियल कर लेंगे, तब जाके शॉर्ट शॉर्ट करके अच्छे से लिख पाएंगे। सारे जो मूल भाव, विचार और तथ्य जो होंगे सीरियल में होना चाहिए।
उसके बाद देखिए कि मूल अनुच्छेद का एक तिहाई में संक्षेपण करना चाहिए, यानी कि अगर आप बड़ा, जब जो बड़ा पैराग्राफ आप जो पढ़ रहे हैं वो अगर इतना बड़ा है, हंड्रेड परसेंट होगा, मान के चलिए हंड्रेड परसेंट, तो इसका एक तिहाई कर लीजिए, एक तिहाई यानी एक अंदाज से थर्टी थ्री परसेंट, यानी कि इस तरह से एक तरह का समझ लीजिए कि हंड्रेड परसेंट मान के चलिए एक वो पैराग्राफ है उसको थर्टी थ्री परसेंट करना होगा, एक तिहाई करना होगा, आधा से भी कम होगा इस तरह से, ठीक है। संक्षेपण करते समय मूल अनुच्छेद में वर्णित या उल्लेखित कहावतें, मुहावरे, वाक प्रचार और अलंकार आदि को हटा देना चाहिए। मूल शब्द में ऐसा भी, मूल जो बड़ा पैराग्राफ आप पढ़ रहे हैं उसमें कुछ कुछ मुहावरे लिखा हुआ रहता है, अनुच्छेद भी लिखा हुआ रहता है, अलंकार भी रहता है, तो उसे जब आप शॉर्ट करेंगे या संक्षेपण करेंगे तो उसे हटा देना चाहिए। उसके बाद संक्षेपण तैयार करने के बाद उसके लिए सुयोग्य शीर्षक का भी चयन करना चाहिए। संक्षेपण लिखने लिखने के पहले या फिर उसके बाद आपको सबसे पहले ऊपर में उस संक्षेपण का हेडिंग भी लिखना चाहिए, ठीक है। उसके बाद जानते हैं कि संक्षेपण की क्या क्या विशेषताएं होती है। तो संक्षेपण आप जब करेंगे, जब शॉर्ट करेंगे तो उसकी विशेषताएं ये होगी कि संक्षेपण स्वतः पूर्ण होना चाहिए। जब आप बड़ा बड़े पैराग्राफ को अगर शॉर्ट में लिखे हैं तो शॉर्ट जो, जो शॉर्ट वाला भी एक तरीके से कंप्लीट होना चाहिए, पूर्णतः होना चाहिए। उसके बाद संक्षेपण में भाव एवं भाषा शुद्ध और सुस्पष्ट होना चाहिए। आप जो भाषा लिख रहे हैं वो भी स्पष्ट और शुद्ध शुद्ध भाषा में लिखना चाहिए। संक्षेपण की भाषा में प्रवाह और क्रमबद्धता होना चाहिए, यानी कि आपका संक्षेपण लिख रहे हैं तो आप वर्ड को आगे पीछे नहीं कर सकते, आपको वर्ड को सीरियल वाइज लिखना है। वही होता है क्रमबद्धता, यानी कि सीरियल वाइज बातों को लिखना होता है। संक्षेपण में स्पष्टता होना चाहिए, यानी कि जो हम शॉर्ट करके संक्षेप करके लिखे हैं वो चीज़ इतना क्लियर होना चाहिए कि सब पढ़ने वाले को सारा बात समझ में आ जाए। उसके बाद होगा केंद्रीय भावबद्धता होना चाहिए, यानी कि उनके जो भाव होते हैं वो क्लियरली विजिबल होना चाहिए, पता चलना चाहिए, पढ़ के लोगों को समझ में आना चाहिए। संक्षेपण में विस्तार नहीं होना चाहिए। ये बिल्कुल सही बात है, जब आप संक्षेपण लिख रहे हैं तो ज़्यादा लंबे लंबे दोहरा दोहरा के एक ही बात को दोहरा के नहीं लिखना, ज़्यादा विस्तार से नहीं लिखना है, ठीक है। उसके बाद अशुद्धि और व्याकरण के नियमों को ध्यान रखना चाहिए। जब भी आप संक्षेपण लिख रहे हैं तो हमें वर्ड के जो गलतियाँ होती हैं, अशुद्धियाँ होती है या फिर व्याकरण के गलतियाँ होती हैं, उन्हें गलतियों से बचना चाहिए और व्याकरण के नियम के अनुसार शुद्ध शुद्ध लिखना चाहिए। इसके अलावा है आवश्यकता अनुसार विराम तो चिन्ह लगाना ही चाहिए, ठीक है। जब आप संक्षेपण कर रहे हैं जहाँ ज़रूरत हो विराम चिन्ह, कॉमा, इन्वर्टर कॉमा या जिस चीज़ की ज़रूरत हो वो वहाँ पे ज़रूर प्रॉपरली लगाना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ आज के वीडियो हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। उम्मीद है संक्षेपण वाला जो टॉपिक है आप लोग को पूरी तरह से क्लियरली समझ में आ गया होगा।